दुर्खीम का जो सिद्धांत है वो सामूहिक प्रतिनिधित्व की अवधारणाओं पर आधारित है। दुर्खीम ने सामूहिक चेतना और व्यक्तिगत चेतना दोनों के अस्तित्व को स्वीकार किया है। व्यक्तिगत चेतना से ही सामूहिक चेतना का निर्माण होता है, ये उनका मानना है। और साथ ही सामूहिक चेतना जो है वो ही सामूहिक प्रतिनिधियों को जन्म देती है। मतलब केवल व्यक्ति अगर कोई चीज़ चाहता है तो वो संभव नहीं है, लेकिन अगर एक समूह किसी चीज़ को परंपरा के रूप में परिवर्तित करना चाहता है या किसी आदर्श या मूल्य के रूप में स्थापित करना चाहता है तो वो तभी संभव है जब पूरा समूह इसके लिए प्रयास करे, इसके लिए सामूहिक चेतना होनी चाहिए। प्रत्येक समाज की कुछ धारणाएं, विचार और मान्यताएं होती हैं जिन्हें समाज के सभी सदस्य मानते हैं। ये भावनाएं ही समाज का प्रतिनिधित्व करती हैं। इनकी उत्पत्ति किसी व्यक्ति विशेष से न होकर समाज के अधिकांश व्यक्तियों द्वारा होती है। जैसा कि अभी हमने पहले भी कहा कि कोई भी जब हम रीति रिवाज, परंपरा या प्रथा आदि का निर्माण करते हैं तो वो किसी एक व्यक्ति विशेष के द्वारा नहीं हो सकता है, वो संपूर्ण समाज के लिए प्रतिनिधित्व होता है और प्रतिनिधित्व होना है तो उसका चयन भी पूरे समाज के साथ ही किया जाता है। इन सभी के पीछे नैतिक दबाव होता है। यदि इनका पालन नहीं किया जाता है तो कहीं ना कहीं उसका दुष्परिणाम समाज के द्वारा हमें दिखाई देने लगता है। नेक्स्ट है हमारा कूले का स्वदर्पण का सिद्धांत, जिसको हम Theory of cooley के नाम से भी जानते हैं। कूले के अनुसार व्यक्ति का स्व जो सेल्फ है वो वास्तव में आत्मदर्पण है, उसी में हम देखकर अपनी चीज़ों को इम्प्रूव करते हैं। इसमें व्यक्ति दूसरे की दृष्टि से अपना मूल्यांकन करता है। जब कभी हमारे कार्य इस तरह से प्रतिपादित होते हैं कि दूसरा हमारे विषय में क्या सोचेगा, यदि हम ऐसा करेंगे तो दूसरे के नज़रों में हमारी जो इमेज है वो कैसी बनेगी, इस तरह के जब विचार आते हैं और उन विचारों के आधार पर हम किसी विचार का निर्माण करते हैं या दूसरे उसके बारे में क्या सोचेंगे उसके आधार पर हम अपने विचार और दृष्टिकोणों को परिवर्तित कर लेते हैं, उसके आधार पर भी बालक का Samajikaran होता है। वो उसी प्रकार की प्रक्रियाएं करता है जो समाज के द्वारा स्वीकृत होती हैं और उसको समाज में एक अच्छा स्थान दिलाने में समर्थक होती हैं। नेक्स्ट है हमारा सिगमंड फ्रायड का मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत, Theory of freud. Samajikaran पर अपने विचारों को स्पष्ट करने के लिए फ्रायड ने व्यक्तित्व के तीन जो आधार उन्होंने विभाजित किए, उन्हीं आधारों पर उन्होंने कहा कि Samajikaran की प्रक्रिया चलती है। पहला है इड, जिसको हम आत्म भी कहते हैं, दूसरा है अहम, that is ego, and परा अहम, that is super ego. इन्हीं तीनों प्रत्ययों का इन्होंने प्रयोग किया।
आत्म या इड की जब इन्होंने बात की तो इन्होंने कहा कि ये पार्श्विक प्रवृत्ति होती है। जब बच्चा बहुत छोटा होता है तो वो केवल अपने विषय में सोचता है, वो स्वकेंद्रित होता है, उसके अनुसार प्रकृति में जो भी घटनाएं चल रही हैं वो केवल उसी के कारण हो रही हैं। ये उसकी मूल प्रवृत्तियां होती हैं और इनको धीरे धीरे समय के साथ साथ जब वो अन्य लोगों के संपर्क में आता है तो इनमें परिमार्जन होता है और उसके Samajikaran की प्रक्रिया जो है वो यहाँ से शुरू हो जाती है। और जब वो चीज़ें सीख रहा होता है और अपने आप को समाज के अनुसार बनाने का प्रयास कर रहा होता है तो वो अहम की स्टेज होती है। अहम जब बच्चे के अंदर आता है तो हम उसका कहते हैं कि Samajikaran उसका चल रहा होता है, वो अपने व्यवहार को दूसरों के अनुसार परिवर्तित करने का प्रयास कर रहा है। नेक्स्ट एंड लास्ट स्टेज दो जो फ्रॉइड ने बताई वो है पराअहम। ये एक आदर्श स्थिति होती है जहाँ पे त्याग, परोपकार आदि जो सामाजिक भावनाएं हैं ये अपने चरम पर विकसित होती हैं और बालक का पूर्ण Samajikaran इस समय हो चुका होता है और वो अपने सभी कार्यों को सामाजिक दृष्टि से देखना प्रारंभ कर देता है। नेक्स्ट है हमारा जॉर्ज मीड का सिद्धांत, Theory of Mead जो है उसको हम यहाँ पर अब डिस्कस करेंगे। प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जॉर्ज मीड ने अपने Samajikaran का सिद्धांत जो दिया है पहली बार, वो माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी नामक बुक में इन्होंने प्रतिपादित किया उसको पहली बार। व्यक्ति से अधिक इन्होंने समाज को महत्व दिया और Samajikaran में आत्मचेतना को आधार माना। जैसे हमने इसको पहले भी डिस्कस किया, दुर्खीम ने भी आत्मचेतना और सामाजिक चेतना दोनों को स्थान दिया। उन्होंने सामाजिक चेतना और आत्मचेतना में से जॉर्ज मीड ने आत्मचेतना को ज़्यादा बेसिक माना है इसमें, जिसका विकास सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा होता है। अब व्यक्ति के दो स्वरूपों की इन्होंने बात की, पहला जैविकीय व्यक्ति और दूसरा सामाजिक रूप से आत्मचेतन व्यक्ति। जन्म के समय जो बालक है वो जैविकीय व्यक्ति होता है, उसकी जो आ, जितने भी उसके व्यवहार होते हैं वो आंतरिक प्रेरणाओं से प्रेरित होते हैं, सिर्फ अपने लिए कार्य करता है। भूख लगेगी तो कुछ करेगा, प्यास लगेगी तो करेगा, कुछ चाहिए तो दूसरों से बात करेगा, नहीं तो अपने आप में मग्न रहता है। लेकिन धीरे धीरे जब वो परिवार के सदस्यों और अन्य व्यक्तियों के साथ संपर्क में आता है तो वो ये समझने लगता है कि उससे किस प्रकार के व्यवहार की अपेक्षा की जा रही है, और जब वो ये जान लेता है तो वो अपने व्यवहार को उसी प्रकार से चेंज भी कर लेता है। तो जो स्व उसका डेवलप होता है वो दूसरों के व्यवहार से प्रभावित होता है। यदि हमारी किसी क्रिया पर हमें पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रहा है तो वो बच्चा उस क्रिया को आगे कंटिन्यू करता है, अगर उसको नेगेटिव रिस्पॉन्स मिलता है तो वो उस क्रिया को कम कर देता है। तो इस सिद्धांत को उन्होंने मैं और मुझे का सिद्धांत भी कहा, जिसमें मैं का अर्थ है व्यक्ति द्वारा दूसरों के प्रति किए जाने व्यवहार, किए जाने वाले व्यवहार से है। यहाँ पर उन्होंने मैं शब्द का प्रयोग कब किया कि जब हम अपने व्यवहार को देखते हैं जो हम दूसरे के प्रति कर रहे हैं, और मुझे का अर्थ उन्होंने कहा कि उन व्यवहारों से है जो दूसरों की प्रतिक्रियाएं आती हैं हमारे प्रति। मतलब हमने जब कोई व्यवहार किया तो वो मैं है, और जो दूसरों की प्रतिक्रिया हमारे व्यवहार के प्रति आई है वो मुझे है। I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, पसंद आते हैं, तो उन्हें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you.